हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US GUPTA में एक बार फिर से स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं jharkhand board परीक्षा के परिणाम से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट देने वाला हूं, इसीलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को कोमल हाथों से सब्सक्राइब तथा दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। दोस्तों, तो आज का वीडियो है दोस्तों मैट्रिक और इंटर के विद्यार्थियों के लिए, क्योंकि उन लोग का रिजल्ट निकल गया था। मैट्रिक का रिजल्ट 19 अप्रैल को, जबकि इंटर के तीनों शाखाओं का रिजल्ट 30 अप्रैल को निकल गया था। इस रिजल्ट में कितना लोग खुश हुए, कितना लोग दुख हुए, तो उन्हीं दुखों को दूर करने के लिए मैंने एक वीडियो बनाया हूँ, इसीलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चाहे आप कोई भी झारखंड के कोई भी ज़िले से होंगे, आप ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा। यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह आपको लाइफ में बहुत ही अच्छा मौका मिला है। तो चलिए, किस तरह से आप नंबर बढ़ा सकते हैं और क्या आपको अपनी नंबर से सर्टिफाइड नहीं है और संतुष्ट नहीं है, तो आप इस वीडियो को देखिए। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एक बार फिर से अपना नंबर को बढ़ा सकते हैं, अर्थात एक बार फिर मौका मिला है अपने नंबर से नाखुश तो वीडियो को देखें और हो जाए खुश। अर्थात आपको एक बार फिर से नंबर बढ़ाने का मौका मिला है। आप अपनी नंबर से संतुष्ट नहीं हैं कि मेरा नंबर ज़्यादा होना चाहिए था लेकिन कम नंबर है, तो आप सर्टिफाइड हो जाइए। और एक मैं आपको उसके बारे में बताने वाला हूं और उसको देखकर आपसे फिर से फाइटिंग कर सकते हैं, अर्थात आप स्क्रूटनी के माध्यम से अपना जो नंबर है रियल नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि किस तरह से आप नंबर को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से आप यहाँ नंबर को किस तरह से आप बढ़ा सकते हैं, अर्थात कब से आपका स्क्रूटनी फॉर्म भर सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची के द्वारा मैट्रिक और इंटर में पढ़ने वाले विज्ञान, वाणिज्य, कला परीक्षा 2024 के पूर्ण पूर्ण निरीक्षण निरीक्षण के संबंध में आवश्यक सूचना, अर्थात जैक के द्वारा एक नोटिस जारी कर दिया गया है, विज्ञापन जारी कर दिया है, जिसके तहत आपको बताया गया है कि अगर आपका मैट्रिक और इंटर में कोई भी सब्जेक्ट में कम नंबर आया है, अब आप संतुष्ट नहीं हैं, अगर आपको लग रहा है कि मेरा नंबर कम है, तो आप इससे स्क्रूटनी के माध्यम से आप कंप्लेन कर सकते हैं, अर्थात स्क्रूटनी के माध्यम से आप फाइटिंग कर सकते हैं और फाइटिंग करके आप अपना जो रियल नंबर है वो हम रियल नंबर प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए किस तरह से आपको करना है और क्या-क्या प्रक्रिया होता है और कितना पैसा देना पड़ता है और कब तक किसका लास्ट डेट है, इस सब के बारे में हम इस वीडियो में देखते हैं। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं, यदत्त द्वारा वार्षिक माध्यमिक और इंटरमीडिएट विज्ञान, वाणिज्य एवं कला सकाय परीक्षा 2024 से संबंधित सभी छात्र छात्राओं, अभिभावकों एवं विद्यालयों, महाविद्यालयों, प्लस टू विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों, प्राचार्यों को सूचित किया जाता है कि वार्षिक एवं इंटरमीडिएट, इंटर साइंस, वाणिज्य एवं कला संकाय परीक्षा 2024 के जो छात्र छात्राएं अपने विषय विषयों के प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं है, अर्थात जो आपको अंक प्राप्त हुआ है उस अंक से आप अगर संतुष्ट नहीं है, सर्टिफाइड नहीं है, तो आप वे स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। अर्थात आप एक स्क्रूटनी के माध्यम से अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। स्क्रूटनी क्या है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। जैसा कि यहाँ बता रहा है कि स्क्रूटनी के लिए आपका समय निकाल दिया गया है, अर्थात आज ही के दिन, अर्थात दो पाँच से लेकर सत्रह पाँच तक आप इस स्क्रूटनी के माध्यम से अपना प्राप्तांक नंबर को बढ़ा सकते हैं। इसके साथ आगे क्या कह रहा है, झारखंड एकेडमिक काउंसिल website W W jac Jharkhand government in jac के माध्यम से ऑनलाइन जमा करेंगे, अर्थात इसको आपको ऑनलाइन जमा कर सकते हैं, अर्थात ऑनलाइन आप इस एप्लीकेशन को भेज सकते हैं। स्क्रूटनी के लिए आवेदन जमा करने की विधि निम्न निम्नवर्तर है, अर्थात किस तरह से आपको स्क्रूटनी करना है उसका नियम कानून यहाँ पर बताया गया है। सबसे पहले यहाँ देख रहे थे वे परिषद के वेबसाइट पर स्क्रूटनी के लिए देह प्रमाण प्रपत्र में अपना रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन करेंगे एवं वेबसाइट पर उपलब्ध निदा, नि, दिशा निर्देश के अनुरूप आवेदन भरेंगे। अर्थात आपको वहाँ पर एक तरह से आपको स्क्रूटनी के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद उसमें जो निर्देश डायरेक्शन जो दिया हुआ होगा उसके अनुरूप ही आवेदन में प्रपत्र अर्थात उसको भरना होगा। इसके साथ ही करा प्रत्येक सैद्धांतिक विषय का पुनः पुनः निरीक्षण अर्थात रीचेक शुल्क माध्यमिका परीक्षा के लिए साढ़े चार सौ रुपया रुपया इंटरमीडिएट के लिए साढ़े सात सौ रुपया सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से दे होगा। अर्थात आप स्क्रूटनी करते हैं तो आपका पुनः उससे अपना आपके कॉपी को देखने के लिए आपको से मैट्रिक के विद्यार्थियों के लिए चार सौ पचास रुपया लिया जाएगा, जबकि इंटरमीडिएट के कोई भी होंगे, साइंस, आर्ट्स या कॉमर्स के होंगे तो उनके लिए सात सौ, साढ़े सात सौ रुपया ऑनलाइन के माध्यम से लिया जाएगा। इसके साथ ही कह रहा है स्क्रूटनी मात्र सैद्धांतिक परीक्षण अर्थात उत्तर पुस्तिका के माध्यम से आयोजित परीक्षा के लिए ही मान्य होगी। अर्थात आप जो आयोजित परीक्षा में भाग लिए होंगे उनका ही लिए यह स्क्रूटनी है। अगर आप एग्जाम में भाग नहीं लिए हैं तो आप स्क्रूटनी नहीं कर सकते हैं। इसके साथ ही बता रहा है कि प्रैक्टिकल एवं इंटरनल असाइनमेंट में प्राप्तांक अंकों की स्क्रूटनी पर विचार नहीं किया जाएगा। अर्थात आपको जो स्कूल में प्रैक्टिकल और इंटरनल एग्जाम में जो नंबर दिए होंगे उस पर विचार नहीं किया जाएगा। अगर उसमें कम नंबर या बेसी नंबर होता है तो उसको बढ़ाया या घटाया नहीं जा सकता है। लेकिन उत्तर पुस्तिका अर्थात जो आप रिटर्न एग्जाम दिए होंगे उनमें आपका नंबर कम होता है कम होता है तो आपको बढ़ा दिया जाएगा, या फिर आपको नंबर हो सकता है मिस्टेक कर दिया गया होगा तो आपको इससे भी नंबर बढ़ सकता है। इस तरह से यहाँ पर बताया गया है। इसके साथ ही यहाँ पर बताया गया कि उस स्क्रूटनी में मात्र निम्नलिखित बिंदुओं पर ही विचार किया जाता है। अर्थात स्क्रूटनी करने के बाद आपको उस पर क्या कौन से पॉइंट पर विचार किया जाता है उसके बारे में हम यहाँ पर आपको बताते हैं। तो नंबर एक में कहता है कि अंदर के पृष्ठों में नियोजित अंक अगर मुख्य पृष्ठ पर अंकित नहीं है तो उसे मुख्य पृष्ठ पर अंकित करते हुए योग में सुधार किया जा सकता है। अर्थात कहने का अर्थ यह हुआ कि अगर आपका जो क्वेश्चन आंसर का अंक वहाँ पर दिया गया था, जो अंदर में पृष्ठ होता है उसमें पृष्ठ के अंदर में जो अंक दे दिया गया, लेकिन बाई दफ़े कभी-कभी नहीं मेन पे मेन पृष्ठ पर नहीं लिखाता है, जिससे आपको योग करने में गलत हो जाता है, तो उसमें सुधार करके आपको अंक को बढ़ा दिया जाएगा। इसके साथ कह रहा है अगर कोई प्रश्नोत्तर बिना मूल्यांकन के रह गया होगा, अर्थात उसको बिना चेक किए हुए उसको छोड़ दिया गया होगा, तो भी उसका मूल्यांकन किया जाएगा। अर्थात तो अगर आपको जो क्वेश्चन था जिसका आंसर लिखे थे उसको नहीं देखे थे, ऐसे ही चल दिए थे, तो उसको भी चेक करके उसमें नंबर को देकर आपका नंबर बढ़ा दिया जाएगा। इसके साथ ही कह रहा है अंकों का योग अगर सही न, सही नहीं है तब उसमें सुधार किया जाएगा। अर्थात जो आपको अंकों का जो अंक अंक में जो नंबर होता है वह सही नहीं है तो उसमें भी सुधार कर दिया जाएगा। इस तरह से बताया गया है। इसके साथ ही स्क्रूटनी के लिए आवेदन देने देने वाले छात्रों को स्पष्ट किया जाता है कि स्क्रूटनी के तहत मूल्यांकित प्रश्नों का पूर्ण मूल्यांकन नहीं किया जाता है। अर्थात जो मूल्यांकित प्रश्नों का है तो उसमें जो मूल्यांकन होता है उसमें पूर्ण मूल्यांकित नहीं किया जाता है, इसमें अंक वृद्धि की संभावना कम रहती है। अतः वार्षिक परीक्षा 2024 के अवतीर्ण छात्रों को सलाह दी जाती है कि स्क्रूटनी के फलाफल की प्रतीक्षा किए बिना संपूरक कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 अथवा वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए आवेदन, परीक्षा आवेदन प्रपत्र भर सकते हैं। अर्थात आपके जो यहाँ पर बता रहा है, इस तरह से आपको बता रहा है कि अगर आप स्क्रूटनी करते हैं तो आपका जो मूल्यांकित प्रश्न होंगे उसका ही नंबर आपको जोड़ा जाएगा, पुन पुन फिर से आपका कॉपी को चेक नहीं किया जाएगा। अर्थात जो पाँच नंबर, जो दस नंबर का सवाल है उसमें पाँच नंबर मिला है तो फिर पुनः उसको सात नंबर नहीं किया जाता है। आपका जितना नंबर होगा उसमें सिर्फ आपको नंबर को देखा जाता है कि कोई नंबर छूट गया है या नहीं छूटा है, या फिर कोई अंदर में जो नंबर था जो हम योग करने में गलत कर दिए हैं, या फिर हो सकता है कोई नंबर हम मिस्टेक से ए, जहाँ इक्यावन के जगह पंद्रह लिख दिए हैं, वो सब जो गलती होता है उसमें सुधार किया जाता है। उसमें बहुत से सुधार कर सकते हैं, लेकिन आप कहिएगा कि वो जो नंबर है तो नंबर कभी बढ़ाया नहीं जाता है। जो आपको नंबर दे दिया गया है वही नंबर ही रहेगा। इसीलिए विद्यार्थी मैं कहता हूं कि अगर आप परीक्षा में असफल हो गए होंगे तो अगर फिर से आपको सफल होना होगा तो आप कंपार्टमेंटल अर्थात संपूरक परीक्षा भी दे सकते हैं, या फिर अगर आपको और अच्छा से देना होगा, अगर आप कोई एक दो विषय में फेल हुए होंगे तो उसमें संपूरक से भी काम चला सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर विषय में फेल होते हैं तो वार्षिक परीक्षा एक बार फिर से आपको 2025 में देना होगा। इसलिए यहाँ पर बताया गया है। इसके साथ ही कहा गया है कि निर्धारित निर्धारित तिथि के बाद आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। अर्थात जो समय दे दिया गया है उस समय के अनुसार ही आपको भरना होगा। इसके बाद आपको पर भी आपके आवेदन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही बता रहा है कि निर्धारित तिथि के बाद अथवा डाक, कुरियर, ईमेल या किसी अन्य किसी माध्यम से भेजा गया स्क्रूटनी हेतु आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। अर्थात जो डेट दे दिया गया है उसी डेट में ही आपको वहां पर पहुंचना चाहिए। अगर आप उससे एक भी दिन लेट हो जाता है तो आपको वह आवेदन पत्र पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो I hope यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।